जय हिंद। तो दोस्तों, जब भी कभी आप किसी भी नए रोम में शिफ्ट होते हैं तो आपके सामने एक प्रॉब्लम आती है। वो प्रॉब्लम ये होती है दोस्तों कि आप जो है अपने फ़ोन का जो भी डेटा है आप उसे नए रोम में आप कन्वर्ट नहीं कर पाते, यानी कि नए रोम में आप अपने डेटा को, ये जो पहले से आपके फ़ोन में इंस्टॉल है वो नए रोम में आप उसका बैकअप या फिर कह सकते हैं रिस्टोर नहीं कर पाते दोस्तों। तो ऐसे में आप कई बार चाह कर भी नए रोम को अपने फ़ोन में इंस्टॉल नहीं करते, क्योंकि कहीं ना कहीं इसके पीछे की जो वजह होती है वो होती है दोस्तों आपके फ़ोन का बैकअप। आपको लगता है कि जो आपके फ़ोन का जो बैकअप है वो जब भी आप कभी नए रोम में शिफ्ट होंगे तो वो सभी डिलीट हो जाएंगे। तो ऐसे में आपको काफ़ी प्रॉब्लम आएगी दोस्तों। जहाँ पे बात करें दोस्तों, जब भी आप कभी भी नए रोम में शिफ्ट होना चाहते हैं तो आपके सामने पहली चीज़ जो प्रॉब्लम आती है दोस्तों वो होता है आपके फ़ोन का नंबर और आपके जो एसएमएस होते हैं और आपके जो ऐप होते हैं, यहाँ तक कि जो भी आपके व्हाट्सएप में जो डेटा होता है वो सभी दोस्तों डिलीट हो जाता है। तो ऐसे में आप चाह कर भी नए रोम में शिफ्ट नहीं हो पाते। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे आप किसी भी रोम में शिफ्ट हो सकते हैं और जो आपके डेटा है, चाहे वो व्हाट्सएप हो या फिर आपके फेसबुक का डेटा हो या फिर आपके इंस्टाग्राम का डेटा हो या आपके मैसेज का डेटा हो या फिर आपके कॉल लॉग हो या फिर आपके कॉन्टैक्ट हो, दोस्तों कोई भी डिलीट नहीं होने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों उसके लिए करना होगा, उसके लिए सिंपली आपको वीडियो को कंप्लीट देखना है और एक भी स्टेप मिस नहीं करना है दोस्तों। और चैनल पे पहली बार आए हैं, अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करके सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं बता दूं कि आपको अपने डिवाइस को रूट करना पड़ेगा। अगर आपको रूट करना नहीं आता तो आपको मेरे लिंक में यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिंक मिल जाएगी, वहाँ पे जाके आप सिंपली रूट करने का जो प्रोसेस है वो आप जान सकते हैं दोस्तों। जैसे देख सकते हो जो मेरा डिवाइस है यहाँ पे रूट यहाँ पे है, तो क्या करना है उसके लिए दोस्तों आपको प्ले स्टोर में चले जाना है और यहाँ पे चले आने के बाद दोस्तों आपको सिंपली सर्च में जाना और यहाँ पे दोस्तों आपको सर्च कर देना है माइग्रेट और जी पी ई करके यहाँ पे दोस्तों सर्च करना है। उसके बाद इस ऐप को यहाँ से आने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से इंस्टॉल करना है दोस्तों। तो चलिए यहाँ पे स्किप करके इंस्टॉल कर देते हैं दोस्तों। और उसके बाद देख सकते हैं इसको आपको सिंपली ओपन कर लेना है दोस्तों। और ओपन हो जाने के बाद यहाँ पे आपको स्किप का बटन दिख रहा है या फिर आप चाहें नेक्स्ट करके भी आगे जा सकते हैं दोस्तों। फिर यहाँ पे ओके कर दीजिए। और फिर इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो पेज है, यहाँ पे ऐप का जो पेज है ओपन हो चुका है, तो आपको सिंपली बैकअप पे क्लिक करना है, उसके बाद अलाउ कर देना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको ग्रांट परमिशन देनी है, उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करना है दोस्तों। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो आपका ऐप है वो एक परमिशन मांगेगा, यानी कि आपके जितने भी ऐप है उसका यहाँ पे परमिशन मांगेगा, तो आपको यहाँ पे सिंपली से अलाउ कर देना है। और फिर दोस्तों आपको बैक चले आना है, यहाँ पे चले आइए बैक, और उसके बाद दोस्तों बैकअप पे क्लिक करना है। और यहाँ पे करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में जितने भी ऐप इंस्टॉल हैं वो सारे ऐप यहाँ पे यहाँ पे शो होंगे। आप उसके चाहें तो डेटा ले सकते हैं और चाहें तो उस ऐप का बैकअप ले सकते हैं। डेटा का मतलब दोस्तों आपके व्हाट्सएप में कोई एसएमएस है या फिर कोई फ़ोटो, सभी जितने भी हैं सभी बैकअप हो जाते हैं दोस्तों इसके वजह से।
और यहाँ पे मुझे जो है दोस्तों सभी का बैकअप चाहिए और सभी का यहाँ पे जितने भी ऐप हैं सभी का बैकअप चाहिए, तो मैं यहाँ पे सभी ऐप का बैकअप ले रहा हूँ दोस्तों। आपके मन में एक सवाल उठता है क्यों ना मैं सिस्टम ऐप के भी यहाँ से बैकअप ले लूँ दोस्तों। तो मैं बता दूँ दोस्तों, आपको कभी भी सिस्टम ऐप के बैकअप नहीं लेना है, क्योंकि अगर आप दोस्तों कभी भी सिस्टम ऐप या फिर ऑल ऐप पे क्लिक करते हैं और चाहते हैं कि आप सिस्टम ऐप का बैकअप ले लें, तो दोस्तों ऐसे में आपका जो फ़ोन है उसमें बूट लूप की प्रॉब्लम आ सकती है। यानी कि आप जब भी कभी ऐसी कोई गलती करेंगे, आप चाहेंगे कि आप ऐप के अलावा जो भी आपके सिस्टम में जो ऐप है अगर आप उसका बैकअप लेना चाहते हैं तो आपके सामने प्रॉब्लम आ सकती है, यानी कि आपका जो फ़ोन है दोस्तों वो हार्ड ब्रिक हो सकता है या फिर बूट लूप में अटक सकता है। तो दोस्तों मैं चाहता हूं कि आप सिर्फ ऐप का ही बैकअप लीजिए, ज़्यादा बेहतर है। ऐप के डेटा का बैकअप लीजिए दोस्तों, ये भी काफ़ी ज़्यादा आपके लिए बेहतर है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कॉन्टैक्ट का आएगा, तो आपको अगर कॉन्टैक्ट चाहिए तो आपको यहाँ पे सिंपली कॉन्टैक्ट पर भी क्लिक करेंगे और जितने भी आपके फ़ोन में कॉन्टैक्ट हैं सभी का यहाँ पे बैकअप होगा। एसएमएस का भी चाहे तो इसमें का भी कर सकते हैं, चाहे तो आप कॉल लॉग्स का भी यहाँ से बैकअप ले सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों इन चार के अलावा किसी पर भी आपको क्लिक नहीं करना है। अगर इनके अलावा किसी पर भी करते हैं तो आपका जो डिवाइस है वो बूट, बूट लूप में दोस्तों अटक सकता है।
तो अब इसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज दिख रहा है, तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज जो दिख रहा है इस पर आपको ओके करना है। आपको एसडी कार्ड पे क्लिक नहीं करना है। उसके बाद जो आपका बैकअप है यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं जितने भी यहाँ पे नंबर हैं सभी का यहाँ पे बैकअप स्टार्ट हो चुका है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इसके बाद जो कॉन्टैक्ट है उसका भी यहाँ पे बैकअप स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी हमारे इसमें से उसका भी यहाँ पे बैकअप स्टार्ट हो चुका है। तो मैं यहाँ पे वीडियो को स्किप करूँगा ताकि आपको ज़्यादा वेट ना करना पड़े और आपको कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको मिल सके। तो चलिए मैं वीडियो को यहाँ पे स्किप कर रहा हूँ। अब जो अगला स्टेप आएगा मैं वहाँ पे दिखाऊंगा कि ऐप में कैसे बैकअप हो रहा है दोस्तों। और चलिए इस वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड पे कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो है हमारा यहाँ पे बैकअप स्टार्ट हो चुका है और हम यहाँ पे हमने इस वीडियोस को फास्ट फॉरवर्ड पे क्लिक कर दिया है। और उसके बाद देख सकते हैं जितने भी यहाँ पे बैकअप है सभी स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे हो रहे हैं, चाहे कि चाहे वेरीफाई कॉल हो या फिर आपके ऐप हो, जो कुछ भी है यहाँ पे देख सकते हैं सभी का यहाँ पे बैकअप होना स्टार्ट हो चुका है। और उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों जो है जिप फाइल भी यहाँ पे बैकअप होने के बाद यहाँ पे कन्वर्ट हो चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो जिप फाइल है यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों यहाँ पे कन्वर्ट हो रही है। तो चलिए इस प्रोसेस को भी हम लोग यहाँ से थोड़ा फास्ट कर देते हैं ताकि आपको यहाँ पर भी वेट ना करना पड़े। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे देखिए टोटल हमें जो है यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा बैकअप है यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों जो बैकअप है दो मिनट पैंतीस सेकेंड के अंतर्गत यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब क्या करना है दोस्तों, आपको इंटरनल में जाना है, उसके बाद फ़ोन स्टोरेज में जाना है और उसके बाद दोस्तों आपका जो ऐप था यानी कि जो माइग्रेट वाला जो ऐप था आपको इसको जिप फॉर्मेट में होगा तो आपको उसे अनजिप नहीं करना है दोस्तों। आपको पूरी जो फाइल है जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं इसको आपको मूव करना है, फिर आप इसे कॉपी करके आप इसे एसडी कार्ड में सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि जब आप इसमें नई रोम डालें तो जो आपका डेटा है या फिर जो आपका बैकअप की जो फाइल है वो यहाँ पे डिलीट ना हो। तो दोस्तों देख सकते हैं जो हमारा यहाँ पे मूव हो चुका है। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे माइग्रेट यहाँ पे एसडी कार्ड में है। तो क्या करना है दोस्तों, अब आपको सिंपली चले जाना है आपके अपने फ़ोन के रिकवरी पे।
तो चलिए दोस्तों हम लोग चलते हैं अपने फ़ोन की रिकवरी पे और उसके बाद कोई नई रोम यहाँ से फ्लैश करते हैं। तो दोस्तों मैं बता दूं, जब नई रोम आएगी तो मैं वहाँ पे काफ़ी फास्ट फॉरवर्ड करके वीडियो बनाऊँ, क्योंकि मैंने ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो बनाई जहाँ पे मैंने अलग अलग आपको रोम इंस्टॉल करके दिखाई है। तो चलिए यहाँ पे हम इसको यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा फ़ोन है टीम वे रिकवरी पे आ चुका है, यानी कि टी डब्ल्यू आर पी की रिकवरी पे आ चुका है। तो अब क्या करना है दोस्तों, हमें सिंपली यहाँ से इसको अलाउ टू मॉडिफिकेशन पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं हम जितने भी यहाँ पे देख सभी को वाइप कर देते हैं दोस्तों। उसके बाद हम यहाँ पे सिंपली एक नया जो रोम है उसे यहाँ से दोस्तों हम फ्लैश कर लेते हैं। दोस्तों हम यहाँ पे जितना जल्दी हो सके उतना हम यहाँ पे वीडियोस को फास्ट फॉरवर्ड करें ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आपका बच सके, क्योंकि आपका जो टाइम है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो रोम है यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं फ्लैश होना स्टार्ट हो चुकी है और वीडियो काफ़ी फास्ट फॉरवर्ड पे चल रही है दोस्तों। और यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे रूट की भी फाइल यहाँ पे फ्लैश कर ली है। और दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे जी ऐप्स की भी फाइल यहाँ पे दोस्तों देखिए फ्लैश हो रही है। और क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते सारी यहाँ पे जितनी फाइल सभी यहाँ पे हो चुकी हैं फ्लैश। और अब हम अपने फ़ोन को यहाँ पे दोस्तों जो न्यू रोम आई है उसमें आपको दिखा रहे हैं दोस्तों, जो हमारा यहाँ पे देखिए फ़ोन ऑन हो चुका है।
तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो फ़ोन है ऑन है और इसमें जो रोम है दोस्तों वो भी यहाँ पे सक्सेसफुल इंस्टॉल हो चुकी है। और यहाँ पे देख सकते हैं अभी कोई भी इसमें ऐप या फिर डेटा कोई भी यहाँ पे नहीं है दोस्तों। अब क्या करना है दोस्तों, तो आपको सिंपली दोस्तों सबसे पहले चले जाना है आपके यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, तो जो भी है इसका सबसे पहले दोस्तों यहाँ फाइल में जाना है और उसके बाद दोस्तों आपको इसमें मैजिस्क की जो फाइल थी दोस्तों आपको इसमें पहले इंस्टॉल कर लेनी है दोस्तों। जहाँ पर भी आपने मैजिस्क की फाइल है वहाँ पे आप उसे सबसे पहले इंस्टॉल कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि रूट की फाइल होती है। तो यहाँ पे देखिए हम लोग सबसे पहले मैजिस्क की जो फाइल है इंस्टॉल कर ले रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे देख लीजिए। तो चलिए दोस्तों इसको हम लोग यहाँ पे इंस्टॉल कर लेते हैं और वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड पे कर देते हैं दोस्तों। यहाँ पे देखिए ओपन हो चुका है। तो दोस्तों देख लीजिए आपका यहाँ पे देखिए इंस्टॉल है मैं इसकी फाइल। तो दोस्तों क्या करना है, अब आपको वापस से बैक आना है और फिर दोस्तों फाइल में जाना है और उसके बाद दोस्तों आपको आपने जहाँ पर भी माइग्रेट की फाइल जो सिलेक्ट की थी वहाँ पे जाना है दोस्तों, और उसको वहाँ से चाहे तो कॉपी करें चाहे तो आप उसे मूव कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और फिर उसे दोस्तों आपको सिंपली इंटरनल के स्टोरेज में आपको इसे पेस्ट कर देना है। और यहाँ पे देखिए हम यहाँ पे जो है कॉपी कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे परसेंटेज भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं जो है यहाँ पे देख लीजिए सत्तर परसेंट हो चुका है, अस्सी परसेंट हो चुका है और यहाँ पे देख लीजिए हमारा यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हो चुका है। तो अब क्या करना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हमारे फाइल मैनेजर में यहाँ पे देख लीजिए माइग्रेट की जो फाइल है यहाँ पे देखिए आ चुकी है। तो मैं दिखा दूँ दोस्तों, उससे पहले यहाँ पे देख लीजिए हमारे पास कोई भी कॉल यहाँ पे नहीं है, ना ही कोई रिसेंट, ना ही कोई कॉन्टैक्ट है और ना ही इसमें कोई एसएमएस है दोस्तों। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कैसे आपको उन सभी डेटा का बैकअप यानी रिस्टोर कैसे करना है दोस्तों। तो दोस्तों उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों आपको चले जाना है आपके अपने प्ले स्टोर में जाना है। तो चलिए हम लोग चलते हैं प्ले स्टोर में और आगे क्या करना है मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे जो प्ले स्टोर दिख रहा है इस पर हम लोग क्लिक कर देते हैं और उसके बाद का जो प्रोसेस है मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सर्च कर लेना है, यहाँ पे माइग्रेट करके सर्च कर लेना है।
और चलिए हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे आपके सामने फ्लैशर करके एक ऑप्शन दिख रहा है, इस पे इस पे ऐप को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। जहाँ पे जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं जो डाउनलोडिंग यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है और वीडियो को यहाँ पे हम स्किप कर दे रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारी जो यहाँ पे देखिए ऐप जो है यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। तो अब इसे ओपन कर लेना है, इसे ओके कर देना है। फिर यहाँ पे आपको दिख रहा है फ्लैश जिप, तो आपको इस पर क्लिक करना है, इसे अलाउ करना है और उसके बाद यहाँ पे कुछ समय आपको यहाँ पे वेट करना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पे आपको इसे ग्रांट परमिशन देना है और उसके बाद ओके करना है, फिर सिलेक्ट जिप करना है। यहाँ पे देखिए जो आपके जिप की जो फाइल है यहाँ पे ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर ली है। फिर आपको यहाँ पे सॉरी यहाँ पे वेट करना है, चलिए हाँ नेक्स्ट कर लीजिए दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे जो देखिए यहाँ पे क्या करना है, सिलेक्ट ऑल पे करना है। फिर उसके बाद यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ से इसे फ्लैश कर देना है दोस्त। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हमने यहाँ पे इसे फ्लैश कर दिए हैं और उसके बाद देखिए जितना भी यहाँ पे बैकअप था हमारे ऐप का ही बैकअप स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे देख सकते हैं बैकअप यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों मैं क्या करता हूँ यहाँ पर भी फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा वेट ना करना पड़े। और यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी ऐप हैं हमारे यहाँ सभी का यहाँ पे बैकअप सॉरी यहाँ पे बैकअप भी कह सकते हैं, आप भी कह सकते हैं कि रिस्टोर होना स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी ऐप हैं सभी यहाँ पे रिस्टोर हो चुके हैं। और उसके बाद यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना है और फिर दोस्तों यहाँ पे आपको इंस्टॉल पे जाना है और यहाँ पे आने के बाद आपको सिंपली इस ऐप को भी डाउनलोड कर लेना है दोस्तों। जैसे कि देख सकते हैं माइग्रेट हेल्पर अर्ली एक्सेस, आपको इसे इंस्टॉल करना पड़ेगा और इसे दोस्तों यहाँ से ओपन कर लीजिए और इसे भी यहाँ से ओके कर दीजिए। और उसके बाद रिस्टोर ऐप एंड डेटा पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको ग्रांट परमिशन दे देनी है। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपके कॉन्टैक्ट, आपके एसएमएस, आपके कॉल, जितने भी आपके ऐप थे सभी यहाँ पे शो कर रहे हैं। तो आपको क्या करना है, रिस्टोर पे जाना है। आप चाहें तो जहाँ पर भी चाहते हैं आप चले जाइए और फिर से दोस्तों यहाँ से रिस्टोर कर लीजिए। फिर यहाँ पे कर दीजिए गो अहेड। उसके बाद आपको यहाँ पे इंस्टॉल बटन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों फिर से प्रोसीड पे क्लिक कर देना, फिर उसके बाद अलाउ कर देना। उसके बाद आपको डिवाइस में चले जाना है और फिर यहाँ से दोस्तों आपको अलाउ कर देना है। फिर यहाँ से माइग्रेट ऐड ऑन एसएमएस को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो है आपका यहाँ पे देखिए जो बैकअप है, सॉरी दोस्तों आपका जो रिस्टोरिंग है यहाँ पे देखिए स्टार्ट हो चुका है। और चलिए वीडियो को यहाँ पर भी हम फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं ताकि आपका ज़्यादा से ज़्यादा समय बच जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो यहाँ पे वीडियो है फास्ट फॉरवर्ड पे चल रही है और यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी यहाँ पे जो है बैकअप यहाँ पे देखिए रिस्टोरिंग यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है और हमारे जो भी एसएमएस है यहाँ पे देखिए आना स्टार्ट हो चुके हैं। सारे ऐप एसएमएस जितने थे सभी यहाँ पे हमारे देखिए आने लगे हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा ऐप था उसका भी यहाँ पे देखिए रिस्टोर होना स्टार्ट हो चुका है। चलिए इसको भी हम लोग यहाँ से क्या करते हैं फास्ट फॉरवर्ड करें ताकि आपका ज़्यादा से ज़्यादा समय बच जाए। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे देखिए सारे ऐप वन बाई वन यहाँ पे देखिए इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुके हैं। और यहाँ पे देखिए अमेजोन हो रहा है तो यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा का जो ऐप है ये भी यहाँ पे इंस्टॉल है, यहाँ पे देख सकते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा का भी यहाँ पे ऐप आ चुका है दोस्तों। यहाँ पे देखिए सभी आ रहे हैं बारी बारी करके। तो दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ आपके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी नया सीखने को मिला हो और वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को दोस्तों लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी यहाँ से दोस्तों प्रेस कर लीजिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं जितने भी ऐप हैं सभी यहाँ पे हमारे आ चुके हैं और जो बैकअप है हमारा कंप्लीट हो चुका है। और जो हमारे एसएमएस थे, जो हमारे नंबर थे, जो हमारे कॉन्टैक्ट थे, सभी दोस्तों यहाँ पे आ चुके हैं, जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी ऐप हैं सभी वन बाई वन करके इंस्टॉल भी हो रहे हैं दोस्तों, और कुछ जो है बचे हैं वो भी यहाँ पे इंस्टॉल हो रहे हैं। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, बाय बाय।